आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Is if a point A x comma y lies in the region bounded by the y axis, ठीक है, तो y-axis से जो बाउंड हो रहा है रीजन, उसका पॉइंट क्या है हमारा x comma y। Straight lines दो हैं हमारी, two y plus x that is equal to six, दूसरी है five x minus six y is equal to thirty. Then the probability that y is less than one, तो y की वैल्यू लेस देन वन है तब हमें क्या निकालनी है, प्रोबेबिलिटी। तो यहाँ पे पहली इक्वेशन क्या है हमारी, two y plus x that is equal to six, दूसरी इक्वेशन क्या है, फाइव एक्स माइनस में six y that is equal to thirty, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम एक तो इन दोनों का इंटरसेक्शन निकालें तो कितना आएगा हमारा, तो यहाँ पे तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो कितना होगा हमारा सिक्स वाई प्लस में three x that is equal to eighteen, दूसरा है हमारा फाइव एक्स माइनस में six y is equal to thirty, ठीक है। तो इन दोनों को सिंप्लीफाइड करते हैं तो क्या आएगा हमारा यहाँ पे कोऑर्डिनेट इंटरसेक्शन, पाँच और तीन आठ, एट एक्स और यहाँ पे हो गया हमारा फोर्टी एट। तो x की वैल्यू कितनी हो गई हमारी छः, जब x की वैल्यू छः है तो y की वैल्यू कितनी होगी जीरो, तो यानी कि x axis पे दोनों क्या कर रहे हैं इंटरसेक्ट। अब यहाँ पे इन ग्राफ को ड्रॉ भी करना है लाइन को, ठीक है। तो यहाँ पे x की वैल्यू जीरो है, x की वैल्यू अगर हमारी क्या है जीरो, तो y की वैल्यू कितनी है हमारी थ्री, ठीक है। अगर y की वैल्यू जीरो है तो x की वैल्यू कितनी है सिक्स, तो इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए इस वाली लाइन को ड्रॉ करने के लिए, और इसके निकालें तो कितने आ जाएंगे, x की वैल्यू जीरो है तो y की वैल्यू कितनी है माइनस फाइव, और y की वैल्यू जीरो है तो x की कितनी है छः, ठीक है। तो ये कोऑर्डिनेट कर देते हैं हम। तो यहाँ पे एरिया को ड्रॉ करने के लिए बनाना पड़ेगा y और x, y axis ये हो गया और x axis ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, कोऑर्डिनेट्स है zero comma three, six comma zero, zero comma three, तो यहाँ पे हो जाएगा कहीं ज़ीरो कॉमा थ्री, ठीक है, और सिक्स कॉमा ज़ीरो कहीं यहाँ हो जाएगा सिक्स कॉमा ज़ीरो, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारा ज़ीरो कॉमा माइनस फाइव, एक होगी हमारी यहाँ पे ज़ीरो कॉमा माइनस फाइव, ठीक है। अब इनको ज्वाइन कर देते हैं, ये ज्वाइन होंगी कहाँ पे, यहाँ पे सिक्स कॉमा ज़ीरो पे इंटरसेक्ट करेंगी जो, ठीक है। तो ये जो एरिया है हमारा, इसकी हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है, ठीक है, कि अगर हमारे पास कोई लाइन है y is equal to one तो हमारी क्या प्रोबेबिलिटी होगी, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला क्या होगा, टोटल शेडेड एरिया।
प्रोबेबिलिटी का जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा हमारा, equal to total shaded area, total shaded area. और जब हम लाइन ड्रॉ कर देंगे y is equal to less than one, यानी कि y equal to one से कम वाली चाहिए हमें, तो ये वाला मान लो y is equal to one जो है हमारा, ये वाला कहीं एरिया है, ठीक है, y is equal to one. तो इसकी प्रोबेबिलिटी हमें निकालनी है कि y is less than one की, इसकी probability y is less than one की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो यानी कि y less than one किस वाले पोर्शन में, अब अब y less than one इस वाले में, तो इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है, ठीक है। तो इसकी प्रोबेबिलिटी कैसे निकालेंगे, ये जो एरिया है डिवाइडेड में टोटल एरिया, तो ये वाला एरिया कैसे निकालेंगे हम, total area, total area minus में ये वाला छोटा वाला जो एरिया है अबव एरिया, ठीक है, टॉप एरिया, टॉप एरिया, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल एरिया निकालते हैं सबसे पहले, तो ये ट्रायंगल है, तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा one by two multiply base कितना है छः, हाइट कितनी है आठ, तो ये टोटल कितना हो गया हमारा चौबीस, ठीक है। अब ये वाला एरिया निकालेंगे तो ये इस लाइन को इंटरसेक्ट कर रहा है, तो यहाँ पे y is equal to one पे ये जो हमारी जीरो कॉमा थ्री वाली लाइन है y is equal to one पे, तो x की वैल्यू कितनी हो गई अब हमारी, छः में से दो गए तो चार, x की वैल्यू, y की वैल्यू अगर वन है, ठीक है, तो x की वैल्यू कितनी होगी चार, तो यहाँ पे कौन आ जाएगा वन कॉमा फोर, ठीक है, y की वैल्यू वन है तो x की वैल्यू होगी चार, तो ये उल्टा आएगा वन कॉमा फोर नहीं फोर कॉमा वन, ठीक है। तो ये बेस कितना हो गया, यहाँ से यहाँ तक का चार हो गया, क्योंकि ये तो ओरिजिन है, सेम डिस्टेंस है, तो ऊपर वाला एरिया कितना होगा अब हमारा चौबीस माइनस में one by two multiply base कितना है चार, और यहाँ पे ये लेंथ कितनी है वन, तीन में से दो गया तो एक, हाइट हो गई हमारी डिवाइडेड में, डिवाइडेड में चौबीस, ठीक है। तो डिवाइड में कितना करेंगे चौबीस, तो ये कितना आ गया ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फोर, इसको सिंप्लीफाइड कर देंगे चार से पाँच बाई छः, तो probability of y less than one कितनी आई अब हमारी यहाँ पे answer five by six, that is our answer, ठीक है। तो five by six that is option number two is correct. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE MAINS और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।